कि दोस्तों हमारा रेडियूसर है जो कि पैसेंजर होस्ट का रेडियूसर है यह आपको मैं दिखा रहा हूं मोटर का टॉर्क है रेडियूसर लगाने के बाद कैसे बढ़ता है यह देखिए इजली घूम रहा है इदर से यह आप देख पा रहेंगे इधर से इजली घूम जा रहा है लेकिन अगर हम इधर से इसको घूमाने का प्रयास करेंगे जो इसका पिनियन है पिनियन साइड से घूमाने का प्रयास करेंगे तो यह बिल्कुल ही नहीं घूमेगा देख रहे हैं आप देख पा रहा हूंगे यह नहीं घूमता है इसके लि को बढ़ा देता है मतलब motor का जो ताकत है ना ताकत उसका बढ़ जाता है और यह चो अब माराव मूटर आप देख पा रहे होंगे दोस्तों ही हमारा motor है जो कि इसका जो motor capacity है वो 11 kW प्लस 18 kW का motor है यह अभी इसका थोड़ा से cleaning हो रहा है आप देख पा रहे होंगे इसका थोड़ा cleaning हो रहा है इसका जो पीछे का brake जो brake attachment रहता है वो पूरा system अभी रिमूब किया गया है और दोस्तों अगर आपको paint किसी चीज का निकालना है तो इस chemical का use करिए paint easily निकल जाएगा और आप देख पा रहे होंगे पूरा paint इसका लगबग लगबग निकल गया है इसके उपर वापस हम लोग ने paint करेंगे उसके बाद में देखिए यहां बहुत परकार का motor रखा हुआ है यह आप देख लिजिए यह motor देखिए आलग quality का है कुछ आलग model का है इसका capacity का बात करूँ तो यह 75 kW से लेके 22 kW तक पर work करता है यह हमारा motor है बहुत ही है यह भी motor है यह भी passenger host का motor है आप लोग देख पा रहे होंगे और इसका जो reducer है और reducer इसे में connected है आप देख लिजिए और reducer इसे में connected है और इधर से अगर मैं इसको घुमाता हूँ तो देखेंगे आप धीरे-धीरे reducer हमारा घुम रहा है लेकिन अगर reducer को हम घुमाएंगे यह देख लिजिए आप इधर से बहुत ही आसाने से घुम रहा है और reducer घुम रहा है मेरा इधर से इसली घुम जाता है लेकिन अगर हम reducer घुमाने का प्रयास करूँगा तो देख लिजिए reducer घुमाऊंगा तो बिल्कुल यह हीलेगा ही नहीं इसके लिए motor से reducer का काम होता है उसके torque को बढ़ा देना simple है उसके reducer के ताकत को बढ़ा देना इस देख लिजिए ताकत को बढ़ा देता है thank you for watching my video